नमस्कार, आशा करता हूं कि आप लोग ठीक हो। समीर नाम तो सुना ही होगा। बॉलीवुड के गलियारों में इस नाम की दहशत अब और भी ज्यादा बढ़ चुकी है। अब हर स्टार किड का बाप बोलता है अपने बेटे से, बेटा सो जा, ड्रग्स मत ले, मत ले, वरना समीर आ जाएगा। वही Sameer wankhede जिसने पूरे ड्रग माफिया की धज्जियां उड़ा दी है, वही Sameer wankhede जिनके नाम से ड्रग पेडलर्स कांपते हैं, उस Sameer wankhede को अब सरकार ने घेरना शुरू कर दिया है। उस Sameer wankhede के ऊपर अब ये नेता आरोप लगा रहे हैं, उसे फंसा रहे हैं। कभी बोलते हैं रिश्वत ले रहा है, कभी बोलते हैं बॉलीवुड को बदनाम कर रहे हैं, कभी बोलते हैं सरकार को बदनाम कर रहे हैं। लेकिन सच्चाई तो यह है, Sameer wankhede वो काम कर रहे हैं, इस काम की सराहना पूरा देश कर रहा है और इस जंग में, इस लड़ाई में पूरा देश Sameer wankhede के साथ है। आखिर चल क्या रहा है? जब से Sameer wankhede ने बॉलीवुड के ऊपर सिकंजा कसा है, जब से Sameer wankhede ने बॉलीवुड के ड्रगीज को गिरफ्तार करना शुरू किया है, तब से Sameer wankhede इन नेताओं की आंखों में चुभने लगे हैं। पहले तो जो ये महाआघाड़ी सरकार है, इनके एक नेता ने यह बोला कि Sameer wankhede बॉलीवुड को टारगेट कर रहे हैं, सरकार को टारगेट कर रहे हैं। और यह बोला गया है Sameer wankhede के ऊपर कि Sameer wankhede सिर्फ बॉलीवुड के पीछे पड़े हुए हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि Sameer wankhede ने पिछले एक साल में 300 से ज्यादा आरोपियों को, ड्रग पैडलर्स को, ड्रग माफियाज को पकड़ा है, जिसमें से चीकू पठान भी एक है। चीकू पठान दाऊद का खास आदमी है। उस चीकू पठान को Sameer wankhede और उनकी टीम ने पकड़ा है। वो तो बॉलीवुड से नहीं है, वो तो स्टार किड नहीं है, वो एक बहुत बड़ा ड्रग पैडलर है जिसको एनसीबी ने पकड़ा, Sameer wankhede ने पकड़ा। तब इन्होंने कुछ नहीं बोला, लेकिन अब कुछ स्टार किड को पकड़ लिया, कुछ स्टार किड को दफ्तर में बुला लिया, ये परेशान हो चुके हैं कि हम क्या करें, क्या करें। उसके बाद इन्होंने ये बोला कि Sameer wankhede का रियल नाम समीर दाऊद वानखड़े है। Can you imagine this? इस हद तक ये लोग जा सकते हैं एक ईमानदार ऑफिसर को परेशान करने के लिए। ये आप देख पा रहे हो, ये लाइव एग्जांपल है कि नेतागिरी क्या होती है, पॉलिटिक्स क्या होती है, किस तरीके से एक ईमानदार ऑफिसर को परेशान किया जाता है ताकि वो अपना काम ठीक से ना कर पाए, ताकि वो केस को मजबूत ना कर पाए और सारे आरोपी बच के निकल जाए। इस तरीके से एक ऑफिसर को परेशान किया जा रहा है। आपके सामने ये एग्जांपल है। मैं आपको दिखा देता हूं वो सर्टिफिकेट जिसमें साफ-साफ लिखा हुआ है कि Sameer wankhede का पूरा नाम क्या है। ध्यान से देखिए सर्टिफिकेट को, समीर धन्यदेव वानखड़े। धन्यदेव Sameer wankhede के पिताजी का नाम है। देख सकते हो आप, ये देख लो और इन नेता लोगों को दिखा दो। जो तुम ये बेबुनियाद बेतुक्के आरोप लगा रहे हो एक ईमानदार ऑफिसर पर, इसका हर्जाना तुम्हें भुगतना पड़ेगा चुनाव आने पर। इनको क्या लगता है, इनको क्या लगता है कि आप कुछ भी पेश कर दोगे हमारे सामने तो हम मान लेंगे। इन्होंने धन्यदेव को दाऊद बना दिया, कमाल की बात है। फिर उन्होंने Sameer wankhede के धर्म के ऊपर सवाल उठा लिया कि Sameer wankhede का धर्म क्या है, बताओ किस हद तक ही जा सकते हैं। इसके बाद Sameer wankhede की तरफ से एक ऑफिशियल लेटर आता है, ये आप देख सकते हैं, बहुत बड़ा लेटर है। इसमें जो मेन पॉइंट है वो मैं पढ़ के आपको सुना देता हूं। Sameer wankhede ने बोला कि उनके पिता हिंदू है और उनकी माताजी मुस्लिम है।
उनकी माताजी के देहांत के बाद वो रोज उस कब्रगाह पर जाते हैं जहां उनकी मां को दफनाया गया था। Sameer wankhede को इस तरीके से परेशान किया गया था, ये देख सकते हैं आप फुटेजेस जिसमें साफ साफ देखा जा सकता है कि किस तरीके से Sameer wankhede का कुछ पुलिस वाले पीछा कर रहे हैं। पहले इन लोगों ने Sameer wankhede के ऊपर जासूस लगाए, उनकी एक्टिविटीज को नोटिस किया और अब ये बोल रहे हैं कि Sameer wankhede का धर्म क्या है। Sameer wankhede के अंदर एक हिंदू और एक मुसलमान दोनों का खून है। Sameer wankhede की मां मुसलमान थी और Sameer wankhede के पिताजी हिंदू हैं। इसके बाद Sameer wankhede ने 2006 में डॉक्टर शबाना कुरैशी से शादी करी और 2016 में वो लोग आपसी सहमति से अलग हो गए और 2017 में उन्होंने मराठी एक्ट्रेस क्रांति रेडकर से शादी करी। इसके बाद इन्होंने एक बहुत बड़ा आरोप लगाया कि Sameer wankhede ने रिश्वत मांगी है और वो भी शाहरुख खान से। कमाल की बात है। और यही नहीं, एक गवाह है जिसका नाम है प्रभाकर, वो न्यूज चैनल्स पे आकर अपनी बात रख रहा है, मीडिया ट्रायल दे रहा है। ये नहीं कि सीधे पुलिस स्टेशन जाऊं और ये बात रखूं, नहीं नहीं नहीं, वहां नहीं जाएंगे भाई साहब, वो सीधे आएंगे मीडिया हाउस में, वहां करेंगे सारी की सारी बातें। जो ये गवाह प्रभाकर है, इनका पहला स्टेटमेंट था कि Sameer wankhede ने 25 करोड़ रुपए की रिश्वत मांगी। उसके अगले दिन ये बोलते हैं Sameer wankhede ने 18 करोड़ की रिश्वत मांगी। उसके अगले दिन ये भाई साहब ये बोलते हैं कि Sameer wankhede ने 8 करोड़ रुपए मांगे। ये सब क्या है? सब कुछ ठीक चल रहा था तो अचानक ऐसा क्या हुआ कि ये गवाह टीवी पे आकर ऐसी ऐसी बातें बोलता है। आप समझ रहे हो, समझदार को इशारा काफी होता है। ये जो गवाह प्रभाकर है जो Sameer wankhede के ऊपर रिश्वत लेने का आरोप लगा रहा है, इसको सबसे पहले रिश्वत मिली होगी ये बोलने के लिए कि Sameer wankhede के ऊपर आरोप लगाओ। Sameer wankhede ने इसके जवाब में साफ साफ बोल दिया है कि ये सारे के सारे आरोप बेबुनियाद हैं, बेतुके हैं, मुझे फंसाने की साजिश करी जा रही है, मेरे काम को डाइवर्ट करा जा रहा है, मैं इस सब का जवाब कोर्ट में दूंगा और सत्यमेव जयते, सत्यमेव जयते, सत्य की जीत होगी और सत्य की जीत होकर रहेगी। आखिर Sameer wankhede है कौन? 2008 batch Indian revenue service officer IRS Sameer Wankhede, income tax air intelligence unit national investigation agency की जिम्मेदारी संभाली। 2010 में Sameer wankhede ने टैक्स चोरी के आरोप में 2500 से ज्यादा लोगों के ऊपर कार्रवाई करी, जिसमें से 200 से ज्यादा लोग बॉलीवुड के थे। 2013 में विदेशी मुद्रा के साथ सिंगर मिक्का सिंह को Sameer wankhede ने मुंबई एयरपोर्ट पर रोक लिया था। 2017 में मराठी एक्ट्रेस क्रांति रेडकर के साथ शादी करी और 2019 में Sameer wankhede को नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो एनसीबी का जोनल डायरेक्टर बनाया गया। तो यह है Sameer wankhede. और जो ये लोग हैं जो आरोप लगा रहे हैं, जो नेता है, इनका आप उठा के देख लो करियर, इन्होंने कुछ भी अकम्प्लिश नहीं किया है। वैसे भी पॉलिटिक्स में आधे से ज्यादा लोग तो वो होते हैं जिनके ऊपर क्रिमिनल रिकॉर्ड होता है, जो पढ़े लिखे नहीं होते लेकिन बन जाते हैं नेता और उस नेतागिरी का फायदा उठाते हैं एक अच्छे ईमानदार ऑफिसर को दबाने के लिए। और वैसा ही हो रहा है इस वक्त। लेकिन इनको बता दूं, जितना आप दबाओगे उतना ही निखर के निकलेंगे Sameer wankhede. और पूरा देश Sameer wankhede के साथ है। इस देश को Sameer wankhede जैसे ईमानदार और बेबाक ऑफिसर्स की जरूरत है और इस मुश्किल की घड़ी में Sameer wankhede को हम लोगों की जरूरत है। हम सबको साथ में आकर Sameer wankhede जी का साथ देना चाहिए। आपको बता दूं कि एनसीबी के मुख्यालय दिल्ली में Sameer wankhede को बुलाया गया और Sameer wankhede तय वक्त से पहले ही एनसीबी मुख्यालय पहुंच गए, जहां उन्होंने अपनी बात रखी, अपना पक्ष रखा, हलफनामा दिया। फिलहाल एक एसआईटी कमेटी बिठाई गई है। Sameer wankhede के ऊपर जो भी आरोप लगे हैं उसकी जांच होगी और मुझे पूरा यकीन है कि Sameer wankhede के ऊपर लगाए गए सारे के सारे आरोप झूठे निकलेंगे और Sameer wankhede फिर से अपने काम के ऊपर जुट जाएंगे और इस सारे के सारे ड्रग पेडलर को पकड़ेंगे। और ये नेता जो आरोप लगा रहे हैं Sameer wankhede के ऊपर, चुनाव आने दो, जनता सब देख रही है, जनता आपको जवाब देगी इलेक्शंस में। तुम सिंघम बोलना, मुझे Sameer wankhede सुनाई देगा। आपने बॉलीवुड के सिंघम के बारे में सुना होगा, लेकिन जो रियल सिंघम है वो Sameer wankhede है, जिसके नाम से ही ये पूरे का पूरा माफिया गैंग कांपता है। मैंने आज से कई हफ्ते पहले ही ये बात बोल दी थी कि Sameer wankhede इनकी आंखों में चुभने लगे हैं। पहले Sameer wankhede के ऊपर जासूस लगाए, फिर Sameer wankhede की फैमिली के ऊपर आरोप लगाए और अब Sameer wankhede के ऊपर रिश्वत लेने का आरोप लगा रहे हैं। लेकिन जीत सत्य की होगी और इस मुश्किल की घड़ी में आप और हमें साथ देना होगा Sameer wankhede का। इन्होंने सुशांत सिंह राजपूत को भी इस तरीके से कॉर्नर किया था। सुशांत सिंह राजपूत को जब बहुत सारी बातें पता लग गई थी, child trafficking, drug mafia, Disha Salian के बारे में, और सुशांत सिंह राजपूत इन सारी बातों का एक्सपोज भी करने वाले थे, लेकिन इससे पहले ही सुशांत सिंह राजपूत को रास्ते से हटा दिया गया। और अब एक ऑफिसर जो ईमानदारी से काम कर रहा है, उस ऑफिसर को ये लोग पद से हटाना चाहते हैं, उस ऑफिसर को ये लोग परेशान करना चाहते हैं, लेकिन हम ऐसा नहीं होने देंगे। इस वीडियो को शेयर करना, क्योंकि हमें सपोर्ट करना है Sameer wankhede को। तब तक के लिए धन्यवाद।